इस वीडियो में दिखाया गया है कि अपने कंप्यूटर को साफ और हवादार रखकर इसके अंदर गर्मी को कैसे रोकें और कम करें। यदि विंडोज प्रत्युत्तर देना बंद कर देता है, पंखे ज्यादा आवाज करते हैं या माउस और कीबोर्ड प्रत्युत्तर देना बंद कर देते हैं, तो शायद कंप्यूटर ओवरहीट हो रहा है। शुरू करने से पहले बिजली के झटके से बचने के लिए सुनिश्चित करें कि कंप्यूटर के आसपास का क्षेत्र साफ है। इलेक्ट्रोस्टैटिक झटके से बचने के लिए बिना कारपेट वाले फर्श पर काम करें। तीखे किनारों से बचें। अत्यधिक गर्मी के सबसे सामान्य कारण हैं कंप्यूटर के अंदर धूल, नया भाग जैसे हार्ड ड्राइव, कमरे का ज्यादा तापमान या कूलिंग फैन पुराना होना। गर्मी की समस्याओं के लिए कंप्यूटर की जांच करने के लिए इन चरणों का पालन करें। सबसे पहले साइड पैनल के स्क्रू निकालें और कंप्यूटर ठंडा करने के लिए पैनल खोलें। खराबी से बचने के लिए वस्तुओं को कंप्यूटर के भीतरी भाग से दूर रखें। साइड पैनल के खुला होने पर कंप्यूटर को बंद करें और पावर केबल को अनप्लग करें। कंप्यूटर के ठंडा होने तक इंतजार करें। पावर केबल को प्लग में लगाएं और कंप्यूटर चालू करें। उस सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को शुरू करने की कोशिश करें जिसने हाल ही में प्रत्युत्तर देना बंद कर दिया था। यदि समस्या बनी रहती है तो अगले चरण पर जाएं। देखें कि कंप्यूटर के पंखे चल रहे हैं। कंप्यूटर के चलते होने पर कूलिंग पंखों को देखने के लिए अंदर झांकें। यदि कोई पंखा नहीं चल रहा है या असामान्य आवाज करता है तो कंप्यूटर को बंद करें और पंखे को बदलें। कुछ हिस्से इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज ईएसडी द्वारा खराब हो सकते हैं। ईएसडी की खराबी के अवसर कम करने के लिए बिना कारपेट वाले फर्श पर काम करें। स्टैटिक डिसिपेटिव कार्य सतह जैसे फोम पैड का इस्तेमाल करें और ग्राउंडेड सतह से जुड़ा हुआ ईएसडी रिस्ट स्ट्रैप पहनें। आंतरिक हिस्सों में धूल जम सकती है और वायु के प्रवाह में बाधा डाल सकती है। कंप्यूटर साफ करने के लिए इन चरणों का पालन करें। कंप्यूटर को बंद करें और पावर कार्ड निकाल दें। सारे बाहरी वेंट्स साफ करने के लिए कैन वाली हवा या छोटे वैक्यूम क्लीनर का इस्तेमाल करें। कंप्यूटर को अंदर से साफ करने के लिए वैक्यूम क्लीनर का इस्तेमाल न करें। ऐसा करने से कंप्यूटर को नुकसान हो सकता है। कंप्यूटर के साइड पैनल को बदलें।
पावर कार्ड लगाएँ और कंप्यूटर चलाएँ। यदि समस्या बनी रहती है तो अगले चरण पर जाएँ। सुनिश्चित करें कि कंप्यूटर के आसपास वेंटिलेशन के लिए पर्याप्त जगह है। कंप्यूटर को समतल सतह पर सीधा रखें। सुनिश्चित करें कि कंप्यूटर के सामने और पीछे कम से कम 15.25 सेंटीमीटर या 6 इंच की जगह है। कंप्यूटर को ज़्यादा गर्म होने से बचाने के लिए इसे ठंडे कमरे में रखें। तापमान में बहुत थोड़ा सा अंतर कंप्यूटर को नुकसान से बचा सकता है। उपलब्ध BIOS BIOS अपडेट देखने के लिए HP समर्थन वेबसाइट पर जाएँ। HP की वेबसाइट से अपडेट डाउनलोड करने के लिए अपना वेब ब्राउज़र खोलें और hp.com/drivers पर जाएँ। अपने कंप्यूटर पर ड्राइवर और BIOS BIOS डाउनलोड और अपडेट करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए निर्देशों का पालन करें। अतिरिक्त गर्मी निकालने के लिए एक और पंखा लगाएँ। अधिकांश कंप्यूटर सप्लाई स्टोर पर स्लॉट पंखे जैसे केस पंखे उपलब्ध होते हैं। इन पंखों को वीडियो कार्ड के बगल में स्लॉट में लगाया जा सकता है। पंखे को लगाने के लिए इसके साथ दिए गए निर्देशों का पालन करें। फिर साइड पैनल वापस लगा दें और पावर कार्ड प्लग में लगाएँ। कंप्यूटर चलाएँ। यदि गर्मी से संबंधित समस्याएँ बनी रहती हैं तो अगले चरण पर जाएँ। गर्मी की समस्याओं का निवारण करते समय हार्डवेयर विफलता की जाँच करें। स्टार्ट स्क्रीन पर डायग्नोस्टिक सॉफ्टवेयर टाइप करें। फिर खोज परिणामों से डायग्नोस्टिक सॉफ्टवेयर चुनें। हार्डवेयर विफलता की जाँच के लिए स्क्रीन पर दिख रहे निर्देशों का पालन करें। आपको hp.com/support videos पर और हमारे YouTube चैनल youtube.com/hpssupporthindi पर और सहायक वीडियो मिल सकते हैं।